चालो देखो लेटा अगला चेप्टर है आपका Magnetic Field and Magnetic चेप्टर का नाम है आपका Magnetic Field and Magnetism देखिए जैंसे, सबसे पहले इसमें आस्टार नामा के एक साइन्टिस्ट आएंगे जिन्होंने सबसे पहले करेंट कारिंग वायर लिया और with the help of compass, इन्होंने Magnetic Field की Definition प्रोड्यूस की कैसे प्रोड्यूस की? इन्होंने एक Element, Elemental वायर लिया उस Elemental वायर को ड्रॉ किया सबोस करिए ये किसी Metal का वायर है और इसमें इन्होंने Electric Current देदिया आई क्या है विटा? Electric Current ये देदिया इन्होंने इसके बाद इन्होंने एक कमपस लिया कमपस को North, South इन्होंने कमपस को ले करके जैसे ही इस वायर के नजदीक ले गए तो ये कमपस डिफलेक्ट होने लगा यहाँ पर क्या उत्पन हो गया? डिफलेक्शन होने लगा जैसे ही डिफलेक्शन होने लगा वैसे ही इनको पता चला कि जब भी हम किसी मेगनेटिक वायर को एलेक्टिक करेंट देते हैं तो वो अपने चार ओर एक फिल्ड क्रियेट करता है और उस फिल्ड को हम क्या करते हैं? मेगनेटिक फिल्ड करते हैं तो यहाँ पर डिफनीशन बनेगी मेगनेटिक फिल्ड की current carrying, current carrying wire produces, current carrying wire produces, magnetic field, magnetic field, around itself, itself. अपने ही चारो और एक फिल्ड बना लेता है, और उसी फिल्ड को क्या कहते हो, magnetic field कहते हो, but condition है, condition पहली लाइन में लिखी है, current carrying wire होना चाहिए, आप सोचो कि आप सिर्फ एक wire रख दो, और सोचो कि उसके चारो और magnetic field बन जाए, that is not possible, ऐसा possible नहीं है, बस वन आई, आपको wiring wire लेना है, एक ऐसा wire जिसमें current flow हो रहा हो, तो आपको कहीं पे wire रखना है, फिर उस wire को किसी plug से attach कर देना है, battery से, या आपकी switch से, कहीं से भी attach कर दीजिए, कि उसको क्या मिलने लगे, electric current मिलने लगे, जैसे electric current मिलेगी, इसके आज पास कोई भी object, जो जिसके पास charge हो, या वो खुद भी elemental हो, बास आज में आई दो condition है, या तो उस body के पास charge हो, या फिर वो body elemental हो, लेकिन problem एक जिगे आई, अगर आप कोई body, rest में रख देते हो, सबोस करो एक body है, इस body का नाम दे दिया, आपने body, ये कोई body है, इस body को आपने यहा रेस्ट में रख दिया, और यहा तो आप ये इसको attract या distract करेगा, तो नहीं करेगा, ये इसको एक भी percent ना attract करेगा, ना distract करेगा, क्योंकि condition है, जब तक relative motion नहीं होगी, तो इस compass को हम बार बार इससे पास या दूर ले जा रहे थे, तो जब दूर ले जा रहे थे, तो deflections हुई, direction change कर रही थी, कैसे कर रही थ इसको दूर ले जाएंगे, तो ये इस तरह indicate करेगी, ऐसे यहाँ पर magnetic field, indicate नहीं हो रहा है, यह आपकी compass अभी current carrying wire से दूर है, तो आप इसको pass ले जाओगे, डडडडडडडड़ दीरे-दीरे slow motion में, pass ले जाओगे, तो यहीं तो आप bar magnet में भी करते हो, bar magnet आपका छोटा स होता है, rectangular, उससे जैसे जैसे आप compass पास ले जाते हो, तो भी उसमें deflection indicate होता है, दूर ले जाते हो, तो भी deflection indicate होता है, उसकी limit से range से बाहर ले जाते हो, तो compass में कोई भी deflection सो नहीं होगा, तो यहाँ पर deflection सो तभी होगा, जब आपकी object किसमें होगी बटा, relative motion में होगी, relative सबसे स्ट्रॉंग मैंगनेटिक फिल्ड अगर कहीं होता है तो वो सर्कूलर वायर में होता है हेलिकल वायर में होता है या तो एक सरकल बना हो या तो बहुत सारे सरकल बने हो और बहुत सारे सरकल बने हो जैसे इस्प्रिंग देखी आपने तो इस्प्रिंग जो है उसको मैंगनेटिक फिल्ड में हैलिक्स कहा जाता है क्या कहा जाता है तो उसकी बात अभी करेंगे अभी स्ट्रेट वायर की बात कर रहे हैं तो यहां पे जो स्ट्रॉंग मैगनेटिक फिल्ड है वो इतना स्ट्रॉंग नहीं हां पड़ आपकी कमपस को डिफलेक्शन प्रजेंट कराने के लिए परयाबता है इसमें डिफलेक्शन इसकी रीजन की वज़े से हो जाएगा क्यों क्यो सौन में और नहीं अति वांन लाग्यी सब को कि की माजेटिक फिल्ड को और सार्ड नामक साइंटिस्ट ने कैसे प्रो डियूझ करके दिखाया उसके लिए उन्होंने एक वाईर लिया वाईर में क्या दिया एलेक्रीक करेंडिया जैसे ही electric current दिया, उसके चार और magnetic field produce हो गई, यह बात उन्होंने क्यों कही, क्योंकि उन्होंने compass लिया, इस device का नाम क्या है बटा, compass, compass में indicate होने लगा deflection, इस deflection से इन्होंने definition को लिखा, यह जो definition आपके सामने लिखी हुई है, यह definition, यह definition magnetic field की है, और इसको सबसे पहले दिया इसके बाद एक दूसरे scientist आते हैं, जो auster के experiment से, एक नया experiment करते हैं, और magnetic field की value निकालने की कोशिस करते हैं, और एक derivation देते हैं, तो scientist का नाम क्या है बेटा, scientist का नाम है, बायो, सेवर्ट, scientist का नाम है, बायो, सेवर्ट, law का नाम है, बायो, सेवर्ट, law, इन्होंने इनके experiment को देखा, और देखने बाद में result दिया, क्या result दिया, इन्होंने कहा, कि किसी भी wire को, अगर आपको electric current देते हो, तो उसमें जितना ज्यादा electric current आप दोगे, उतना ही ज्य electric current की value कम है, तो magnetic field भी कम होगा, electric current को आप increase करोगे, तो magnetic field भी increase होगा, यह दोनों ही एक दूसरे के directly proportional होते हैं, अगर आप electric current की value, I की value को आप increase करोगे, तो आपकी magnetic field भी क्या हो जाएगी, increase हो जाएगी, बास आन में आई, डूसरा result इन्होंने दिया, db proportional dl, यानि कि अगर आ db proportional dl, इन्होंने कहा कि जितना amount wire का होगा, यानि जितनी ज्यादा length होगी wire की, उतना ही ज्यादा magnetic field होगा, अगर आप एक छोटा सा wire ले रहे हो, उसके अंदर electric current flow कर रहा है, तो आपका magnetic field छोटा सा होगा, अगर आपको बहुत ज्यादा magnetic field प्रोड्यूस कराना है, तो आपक जितना ज्यादा होगा, उतना ही ज्यादा आपका magnetic field होगा, तो यहाँ से भी result दिया इन्होंने, dl को increase करिये, magnetic field अपने हाप increase हो जाएगी, बासमझ में आई, फिर fourth result इन्होंने दिया, यहीं से db proportional sin theta, इन्होंने कहा कि जिस point पे, आप diagram मना लेते हैं, इसको समझने के लिए, same diagram, जो ostrd ने दिया था, ostrd का same diagram था, बायो सेवर्ट ने भी same diagram यूज किया, अब सपोज करिये कि बायो सेवर्ट कहरा हैं, कि यह point P है, और इस point P पर, इस element, केवल इतने से element, छोटे से element, dl, सपोज करिये इस wire की length L है, और बायो सेवर्ट ने का कि DL की वज़े से, point P पे कितन magnetic field होगा तो यहाँ से इस wire of length और point के P के बीच में DL और point के B के बीच में जो angle बन रहा है इसकी sign की value depend करेगी जितनी ज़्यादा sign की value होगी उतनी ज़्यादा आपकी magnetic field point P indicate होगी sign की value decrease करेगी तो magnetic field भी decrease करेगा इसलिए इन्होंने कहा कि DB proportional sign theta यानि आप sign theta को increase करते जाएं sign theta की value increase होगी तो magnetic field भी आपका increase हो जाएगा fourth result इन्होंने दिया suppose करिए कि DL से point P के बीच की distance यहां से point P और DL के बीच की जो डिस्टेंस है और इन्होंने कहा कि DB इस डायरेक्टली इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आर स्क्वायर अगर आप आर की value increase करोगे तो आपका magnetic field क्या होने लगेगा decrease होने लगेगा सबसे पहला reason electric current ज्यादा magnetic field ज्यादा length of wire decrease करोगे magnetic field भी decrease हो जाएगी sin theta की value जितने ज्यादा decrease करोगे magnetic field decrease हो जाएगी sin theta maximum करोगे अब maximum में अगर sin theta in case 90 degree हो जाता है तो यहां पर जो आपकी magnetic field होगी वो maximum हो जाएगी sin theta अगर आपका 90 हो जाता है तो यहां पर आपकी magnetic field क्या हो जाएगी बिटा maximum हो जाएगी बस होन में आई नहीं आई इतनी बस होन में आ गई कि क्या-क्या result बताए सबसे पहला करेंट फिडियल फिसाइन डीटा और फिर इसकोर इन्हों नहीं का जैसे-जैसे-जैसे-पॉइंट-पी आपका दूर जाएगा जैसे-जैसे-पॉइंट-पी आपका दूर जाएगा वैसे-वैसे आपकी प्रक्माइड कर दिया यह एक्वेशन फर्स्ट यह एक्वेशन सेकेंड यह एक्वेशन थर्ड और यह एक्वेशन पॉर यह भी यह लिए combined these equations dash, यहाँ पी आएगा db proportional i dl sin theta upon r square, proportional अठाएंगे, db is equal constant की value आएगी, mu not upon 4 pi i dl sin theta upon r square, यह जो formula लिखा हुआ है, यह बेटा scalar form है, क्या है यह? scalar form of bio severed law, bcl, पासवान में आई, scalar form of bio severed law, इसका vector form क्या होता है? इसका vector form होता है, db, vector db is equal mu not upon 4 pi i आपकी, ना तो scalar है, ना vector है, यह tensor quantity है, इसको पूरा मैंने describe करके बताया था, तो इसके उपर कभी vector मत लगा दीजिएगा, जबकि इसके पास direction भी होती है, अब यहाँ आपको sin theta को remove करना है, और यहाँ लिखना है, vector dl cross vector r upon r cube, यह आपको vector form है, यह क्या है गटा, vector form of, byo severed log, byo severed log, यह आपको vector form है, आपने vector पढ़ा होगा, फोड़ा सा फिर बताया देखा हूँ आपको, last में है, आपको ले चलते हैं सीधे vector में, जहाँ पर हमनों आपको यह बताया था, i cap, j cap, k cap, पताया था बटा, x की direction, y की direction, z की direction, याद है कुछ थोड़ा बहुत, नहीं याद है, x की direction को represent करते थे आप i cap से, y की direction को represent करते थे आप, j cap से, यापका है, j cap, z की direction को आप represent करते थे, k cap से, तो यहाँ पर हमने आपको बताया था, कि जहाँ पर भी cross product होगा, suppose करिए, कि लिखा हुआ है, vector i cross vector j, तो यहाँ पर i cross j करेंगे, तो i और j के बीच का angle कितना है, 90, तो जब भी cross product होगा, sin theta आएगा, तो यहाँ आप लिखोगे i cross j, यहाँ पर आएगा sin 90, और sin 90 की value कितनी होती है, 1, यहाँ से 1 रखनेंगे, same product मिलेगा आपको i cross j, और जब i cross j को solve करोगे, तो third vector मिलेगा k, यानि i cross j का solution होता है k, बस और जाई, उसी तरह यहाँ पर दो product हैं आपके, dl और क्या, r, एक है vector dl, और दूसरा है vector r, vector dl जो है, वो यह है, element of wire, और vector r है position vector, वेक्टर r क्या है, position vector, जो आपके point p की exact position बताएगा, और इसकी direction confirm होती है, अगर आप right side में लोगे, तो right side magnetic field की direction change हो जाती है, यह मत सोचिएगा कि यह point p हवा में लिख दिया है, मैंने, यहाँ पर direction है, कहाँ से निकालते हैं direction, right hand palm rule, द्यांसे देखिए, अगर हमारी wire में current की direction है, यह है, यह हमारे current की direction है, तो आपको अपने thumb को, thumb को आपको लेना है current की direction में, और finger को करल करना है 90 degree, thumb को current की direction में finger को करल करना है 90 degree, तो magnetic field कहा जा रहा है, inside, 90 degree inside, तो आप यहाँ cross बना दोगे, cross का मतलब होता है magnetic field 90 degree inside है, बासवान में आई, अब इसका opposite देखो, suppose करो current की direction ऐसे, आपो, thumb को रखो, current की direction में फिर से नीचे कर लो, finger curl करो, finger curl करो 90 degree कहा जा रहा है, बाहर, तो यहाँ पर आपको symbol बनाना है, dot का, जहाँ पर dot का symbol बना हो, magnetic field में, समझ जाईए, magnetic field outside है 90 degree, जहाँ पर cross बना हो, समझ जाईए, magnetic field inside है 90 degree, बासवान में आई, नहीं आई, अगर current की direction upside है, cross बनाएंगे, current की direction downside है, dot बनाएंगे, clear, नहीं clear, अब मैं इसको फिर से ही रेस कर देता हूँ, अभी ये सवागे बताऊंगा, अभी ये, यहाँ पर नहीं लिखना है, यहाँ पर लो लिखना है, wire, current की direction रिप्रेजेंट कर देंगे, यह बासवान में आई, जैसे ही vector अटेगा क्या आता है, sin theta, तो यहाँ पर theta confirm था, 90 degree पर ही रखना है तो vector को, इसलिए sin theta आया था, जैसे ही अटाओगे, दूसरा vector आता है, तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, जहाँ आपने vector form लिखा है, जैसे ही आप vector अटाओगे, यहाँ से suppose करो आपने vector अटाया, vector अटाओगे, db is equal mu naught upon 4 pi i, vector अटा दिया हमने, vector अटेगा, इनके बीच का angle आएगा, dlr sin theta, यहाँ लिखा हुआ r cube, 1 r स 1 r cancel हो जाता है, तब जाके आपका scalar form मिलता है, correct formula यह है, बासवान में आई, बायो सेवर्ड ने कौन सा formula दिया था, यह, position vector से, क्योंकि magnetic field में confirm direction होती है, अगर direction change होगी, तो भी magnetic field increase या decrease करता है, बासवान में आई, नहीं आई, यह अभी, यह जो statement मैंने अभी बोला है न, magnetic field की direction depend करती है, magnetic field को increase या decrease करने में, यह समन में आएगा अभी जब circular वाली बहुत problem होती है, बासवान में आई, यह, आस्टर्ड का experiment है, इन्होंने, ही, magnetic field की definition मनाई थी, current carrying wire produces magnetic field around itself, तो यह magnetic field की definition है, magnetic field, इसको जितना तेजी से note कर सकते हो, तो note करो, फिर आगे derivation बताएं, आज यह सब कहां बिलूट हो गए, यूँ ससान, अमन, हो घँ कि डहो इसन दो, यह, तो बिलूशन के ज़े ओल कुछ एह इसक fürsाइदा एँ सकते हैं, जदम मैं अहल सकता है, गँ ओप मैं एक OH Isaiah 2, मैं मैं झेट कहां खुए, जाद हो एक हैंगे इसका आर रहां ह générale हो ब Wendy? हुँज सब कहां हैं.. झाल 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 प्रिया प्रिया पिछले बार भी तो आई थी पिचे एरा दिखान चली गए थी खिए अग़न आई ग़री यहाई यी ती आई प्रिया शटरैडे को तुम क्यों नहीं आई थी ओ किसे दिन में वहीं आके मम्मी सामने मारूंगा समल ले ना मम्मी को भेवकूब बनाती रहती हो अब देखो कभी बाहना बना दुग सो गई थी थोड़ी चिंता तो नी चाहिए ना करें? क्लव कर दो हाँ क्लव कर दो दुग ठूच्छ क्लवश जगा है था है जह झाम झाल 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 देखिए सबसे पहले magnetic field के formula से जो भी formula आया था B is equal यह db db is equal mu naught upon 4 pi i dl sin theta upon r square magnetic field की unit क्या क्या होती है db की unit magnetic field की unit होती है tesla जिनका पूरा नाम है Nicholas tesla यह सबसे famous unit mks की है और दूसरी unit जो formula से आती है वो है और करके लिखिए और newton upon ampere meter newton upon ampere meter third units है goss goss जो आपने first chapter में goss theorem पढ़ी है उनका भी यहाँ योगदान है तो goss भी इसकी unit होती है बट यह cgs है यह दोनो mks है यहाँ लिख देंगे तो आप समझ जाएंगे यह cgs unit है बस वन जाए और इसकी value होती है 1 goss is equal 10 की power minus 4 tesla यह इसकी conversion value है कहीं भी goss लिखी हो unit तो आप उसको mks में convert कर लेंगे tesla में आप देखिए dimension निकालनी है unit and dimension unit and dimension unit and dimension किसकी find करनी है mu naught की mu naught circle बना दिया mu naught को कहा क्या जाता है विटा permeability permeability of free space of free space less vacuum यह इसका पूरा नाम है mu naught और इसी constant की हमें unit and dimension find करनी है सब को एक तरफ कर लीजिए mu naught को एक तरफ कर लीजिए db into r की value उपर आएगी r square upon i dl sin theta 4 pi उपर बेज़ दीजिए constant है और constant की कोई unit होती नहीं है यहां आपने लिखा mu naught आज़ों में आई is equal फिर से symbol लगाया यह इसके बराबर अब हम इस साइड इसकी unit लिख लेते हैं db की unit अपने आपकी लिखिया भी Newton upon ampere meter तो db की place पे लिखिये Newton upon ampere into meter r की unit distance distance की unit meter square तो जहां लिखिये meter square 4 pi constant है और जहां जहां हम circle बनाएंगे उसकी कोई unit नहीं angle की unit होती है बड dimension नहीं होती है लिखना चाहें तो लिख सकते हैं और count नहीं होती है ठीक तो कि इसको conversion करने के लिए mks में pi upon 180 को convert करना पड़ता है और maximum magnetic field maximum पर होता है 90 degree पर इसलिए इसको count नहीं किया जाता है इसके accept बचे ये दोनो ideal तो i की unit ampere और dl फिर से meter है तो इसकी unit फिर से meter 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 square cancel हो गया mu naught की unit बन गई newton upon ampere square newton upon ampere square ये इसकी unit आ गई बात वन में आई आपने इसकी unit find कर लिए अब dimension find करेंगे dimension mu naught is equal newton upon ampere square newton को हम distribute करेंगे f is equal ma force की unit newton mass की unit kg acceleration की unit meter upon second square और हाँ एक बार एक प्रस ना आया था बोट पेपर में क्या आया था acceleration की unit और क्या होती है generally बच्चे सिर्फ यही समझते हैं कि acceleration की unit meter upon second square होती है और option में ये नहीं था और जबकि ये question बहुत एजी था लेकिन बच्चे नहीं कर पाए formula लिखेंगे f is equal m upon a a is equal f upon m option में लिखा था newton upon kg और ये options आई था क्योंकि उस option में meter upon second square नहीं था बस आँगाई तो acceleration की एक unit ये भी होती है तो board paper में कभी-कभी अगर teacher थोड़ा दिमाग से हटा हुआ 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 तो ऐसे question जरूर देता है और ऐसी 2-4 unit है समय समय पर जैसे ही आएंगी में बता दूँगा तो acceleration की आज से दो unit दिमाग में होनी चाहिए एक meter upon second square और दूसरी newton upon kg बस आँगाई आप ध्यान से देखिए इसको आँगा अब आप newton को यहां से replace करोगे और newton की place पे लिखोगे kg meter upon में आएगा second square और upon में एंपियर square पहले से हैं यहां लिखिए एंपियर square अब आप dimension लिख सकते हैं newton की kg को capital M meter को capital L second को capital T square लगा इसकोई लगा देंगे और empire को capital A यानि current को capital A square लगा है हम भी लगा देंगे लिखने का सही तरीका पहले moss फिर length फिर time फिर current serial से लिखेंगे mu naught is equal ml t की पार minus 2 a की पार minus 2 यह आ गई हमारी mu naught की dimension note करिए और acceleration की भी unit note कर लिजिएगा और यहां पे चाहे तो एक चीज़ और लिख लिख लिजिए इसका doubt ही कतम हो जाएगा theta is equal 90 और sin 90 की value और अ की झाल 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 आप देरिवेशन देखिए द्यांसे झाल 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 तो आपका इलिमेंट कहा है यहाँ आपको क्या करना है इस लेंथ को भी सपोस करना है यह जो डी यल से पॉइंट पी की डिस्टेंस है इसको इस्मॉल आर आज इस जैसे हमने डाइग्राम मना है था यह इसको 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 गसे तरहाँ गसे हमने की अब आज आज़ाइँ अज़ेंगे के अचे इसके आज़ेंगे ली की अचे польз करेंगे यह जो अज़ी आज़े साइए अ इसको आप यूज़ करेंगे अब आप अपने डाइग्राम के एक ओर्डिंग फार्मूला लिखेंगे क्या लिखेंगे डी बी इस इक्वल म्यू नॉट फोर पाई आई डी एल साइन 90 माइनस थीटा अपान और इसको आए यहां पे क्या नहीं लिकाने एलेक्ट्रिक करेंट यहां पे आपको एलेक्ट्रिक करेंट की डियरेक्शन कई भी सो कर दिजिये उपर नीचे उससे कोई परक में पड़ता डायरेक्शन चेंज हो जाएगी किसकी माइगणेटिक फिर्ड की अब ध्यानदा cos theta, तो हम यहां लिखेंगे sin 90 minus theta is equal cos theta और इसको यहां पर उठागे लिख देंगे और इसको bracket में इस तरीके से indicate करेंगे, db is equal mu naught upon 4 pi i dl यहां लिखेंगे cos theta upon r square अब हम use करेंगे अपनी length का जो हमने suppose की है और यहां से value निकालेंगे suppose करिए कि अगर हम यह length जहां पर हमालों triangle बन रहा है इसकी overall length को हम मानने सिर्फ triangle वाले की, कौन सा triangle यह point P है इसको क्यू suppose कर लिए तो इसको suppose कर लिजिए triangle O P Q अगर हम इस triangle में tan theta लगा दे, लगा दे tan theta तो tan theta is equal क्या हो जाएगा बटा perpendicular upon base perpendicular upon base पास सवान में आई, नहीं आई यहां लगाएंगे perpendicular upon base, perpendicular कोन है L, base कोन है A नहीं सवान में आई बार perpendicular upon base L upon A कोई problem, किसी कोगी triangle देख लिजिए क्या लिखा हम ने, O P Q, यह आपका angle theta है, theta के सामने वाली side perpendicular, तो यह perpendicular हो गई और यह base हो जाएगा, तो L upon A अगर हम यहां से L की value के term में, यानि L के term में लिखें, तो हम इसको लिख सकते हैं, L is equal A tan theta, पासओं जाई, नहीं आई, अब हम इसका theta के reference में, differentiation करेंगे, किसके reference में, with respect to theta, तो हम इसको लिखेंगे, D L upon D theta is equal, A constant है क्योंकि point P की distance को change नहीं किया जा सकता, A, D tan theta upon D theta, tan theta का differentiation side में indicate करें, D upon D theta, tan theta is equal, sec square theta, यह हो जाएगा, आपका sec square theta, line की चीर, यहां लिखेंगे, D L upon D theta is equal, A sec square theta, इस D theta को इस side ले आईए, D L is equal, A sec square theta, into D theta, जहां पे need होगी, वहां पे हम D L की value लिखेंगे, हमने पहले L की value find की, फिर L की help से D L की value find की, जब जरूरत होगी तब हम D L की place पे क्या लिखेंगे, A sec square theta, D theta, बस हो जाएगा, नहीं है, अब हम फिर से अपनी triangle को use करके, अब जो हमारी length है, यह length हमारी A है, और यह length हमारी R है, अब हम इस पे, ऐसा angle लगाएंगे, जिसमें यह दोनों sides आ जाए, यानि base आ जाए और hyper news, तो sign theta लगाओगे, तो perpendicular upon hyper news नहीं आएगा, हम लगाएंगे cos theta, base upon hyper news, यहाँ भी लिखिए, cos theta is equal, base upon hyper news, base है आपका A, hyper news है आपका R, यह बासवान में आई, नहीं आई, अब इसको अगर हम इस side ले जाएंगे, यह हो जाएगा, R के term में, R की value अगर लिखना चाहें, तो R is equal, A upon cos theta, यह हमको मिल गई R की value, बासवान में आई, अब दूसरा term, ज्यान से देखिए, sec theta is equal क्या होता है बटा, 1 upon cos theta, तो आपको दिख रहा होगा यह term कहीं पे, नहीं दिख रहा, अभी अभी तो निकाला है, R is equal, A upon cos theta, A को बाहर लिखो, 1 upon cos theta, और 1 upon cos theta क्या हो जाएगा, sec theta, तो जब use होगा, तो इन सब को convert करने के लिए value जरूर लिखना है, बासवान में आई, सबसे पहले यह सब indicate किया, इसके बाद में यह indicate किया, अब आपको बेटा value put करनी है, किस equation में है, equation number first, यह आप इसको equation number first लिखिये, और यहां लिखिये, put the value of R and DL on equation first, equation first में value put करेंगे, क्या हैगी value, equation db is equal mu naught upon 4pi, i, cos theta को पहले लिख लिखिये, dl को बाद में लिखिये, dl की value, a sec square theta into d theta upon, अब R की value लिखिये, R की value क्या आएगी, a upon cos theta, और यहां क्या लिखा है, square, तो आप इसका करोगे, whole square, बाद में आई, नहीं आई, अब ध्यान से देखिये, छोटा सा तर्म है, लेकिन बहुत गलत होता है, one upon cos theta को हम क्या लिखेंगे, sec theta, तो बेटा one upon cos theta लिखा है, तो square भी लिखा हुआ है, इसको लिखोगे, sec square theta, तो अगली line में हम direct लिख रहे हैं, क्योंकि हम indicate कर चुके हैं, db is equal mu naught upon 4 pi i into a, a को पहले लिख लिख लिखा हमने, cos theta, sec square theta, d theta, upon a को बाहर किया, a square हो जाएगा, one upon cos theta का square बन जाएगा, sec square theta, इस sec square से, इस sec square को cancel कर देना है, बासवान में आई, नहीं आई, यह बासवान में आई, कि नहीं आई अभी, आप ध्यान से देखिए, इस, के term को, कहीं से suppose कर लेना है, यहां तक, और कहीं से suppose कर लेना है, suppose कर लिए, हमने यहां से suppose कर लिया, और यह जो point P है, यह origin हो गया, आपका origin, आप ध्यान से देखिए, according to coordinates, upper side जाओगे positive, lower side जाओगे negative, अब आपको angle suppose करना है, क्या suppose करना है, कि यह angle है, 5, 2, कुछ भी suppose कर लिजे, यह पूरा angle, और यह पूरा angle कितना है, minus का 5, 1, तुक यह में integration करना है, पासवान में आई, नीचे का angle minus 5, 1, और उपर का angle plus 5, 2, अब कंपल सरी नहीं कि 5, 2 इसी को मानो, 5, 2 तुम नीचे भी मान सकते हो, बस sign भूल मत जाना, origin के नीचे का sign negative, origin के उपर का sign positive, पासवान में आई, different, differentiation करने के लिए, इसको एक बार लिखिये, db बराबर, mu not upon 4 pi, i, a, cos theta, d theta, upon नीचे भचा, a square, a से a, again cancel हो गया, हो गया, अब जो बचा उसको लिखिये, हमारे पास बचा हुआ है, क्या बचा हुआ है, विटा, db, is equal, mu not upon 4 pi, यहां बचा हुआ है, i, cos theta, d theta, upon a, यहीं पर इसका करेंगे integration, 0, 2, b, यहां करेंगे integration, minus 5, 1 से 5, 2, तक, कितना भी angle ले लिए जाए, बस आउन में आई, अभी 5, 1, 5, 2, फिर सम्जाओंगा, पहले अभी हमको, कहां ध्यान देना है, integration है, तो db का integration कई बार बताया है, इंटीग्रेशन db का क्या होता है, b की power 0, और b की power 0 का integration, 0 plus 1, upon 0 plus 1, कहां से, x की power n dx is equal, x की power n plus 1, upon n plus 1, तो हमारा db का integration आजाएगा, b, limit लगी हुई है, b minus 0, overall हैगा क्या, b, constant value बाहर आएगा, mu naught upon 4 pi, आई आपका constant होगा, यह आपका change हो नहीं सकता fix है, point p के लिए, बचा आपका क्या integration, cos theta d theta, बास हम में आई, cos theta का integration क्या होता है बटा, sin theta, तो हम यहाँ लिखेंगे, cos theta का integration, b is equal, और यहाँ side में indicate कर दीजिए, bracket में, integration, cos theta d theta is equal, sin theta, कर लिखेंगे, ब्रेकेट close, mu naught upon 4 pi, pi y है, यह हो जाएगा, sin theta, limit लगी है, minus 5 1, minus 5 2, नीचे लिखेंगे थोड़ा इसको, sin theta, limit लगी है, minus 5 1 से 5 2, कोई problem, अभी limit apply करना है, b is equal, mu naught upon 4 pi, i y a, सबसे पहले theta की place पे upper limit, तो आप यहाँ लिखोगे, sin phi 2, minus, बीच में symbol, minus का, sin यहाँ minus 5 2 है, तो minus 5 1, bracket close, sin minus theta, minus sin theta, minus minus क्या हो जाएगा, plus, thoughtly line में क्या लिखोगे, कुछ नहीं लिखोगे, जगे नहीं है, अब note कैसे करोगे, time कित्ता होगे, या इच्छा है, नहीं लिखना है, सब अपने घर जाओ, मैं पोटो कीच के, गल्स में एक में बेस दूँगा, वाइस में एक में भेश दूँगा, ठीक, सब के पास कोन है, नहीं है, है ना, तो तुमारे पास कैसे जाएगा, तुमारे पास गया तकी इसके पास सलगा, तुमारा number में पास है नहीं है, तुम मेरा number लिखो, मेरे वाले message कर लो, आपार से दाल्स में किसको देदूंगी सब्कु पासा लिगा क्योंगा से अनुसका तूंको बेदे ना आले बेदें तूंसापको बेदें नंबाल मिर्या लिको ना 7379 7